एक नरोतम जोगी थे जंगल में तब करने गए सन्नाटा था पेड़ के नीचे बैठे प्रनायम हाधी करके धरना शक्ति बढ़ा कर अपने ध्यान को बहुत उंचा लगाया महराज ध्यान ऐसा लग गया कि कई दिन कई सब्ते कई महने गुजर गए उस सन्नाटे में चिडिया ने उसके घ włairm उसकी जटाओं में अपना घुणशला बनाया चिडिया के बच्चे वे बच्चे, बच्चों के बच्चे ऐसे करते एक विस्तार हो गया पेड़ पर नरोतम जोगी जब उठा बोला कि यहां तो शांती थी इतनी सारी चिडियां कहां से आगी कमबत जो ही धको देखा तो एक चिडिया ने बीट कर ली नरोतम जोगी के आँख में पड़ गया उसको गुसा आया तो जरा गुसे से देखा तो जीडिया जलकर खाक हो गई नरोतम जोगी ने कहा कि अपनी तफस्या सिद्ध हो गई अब बजार की और चला गाहूं की और तो जब प्रानायम करके समाधी करते तो भूख पैस रुक जाती है लेकिन जड़ आदमी चलता और प्रान की रिदम चलती तो भूख पैस लगना है उसको भूख लगी किसी दरवाजे पर अलग जगाया नारायन हरी लेकिन वो जहां अलग जगाया वो माई इस शलोग के साथ जूड़ी थी मानो तस्याहम सुलभप पार्थो नित्य युक्त से योगी नहा उसको पती के सरीर में अपना परमात्मा देखता है पुत्र को भी गहराई से पुत्र की गहराई में परमात्मा और अपने गहराई में परमात्मा देखता है ऐसी सुमूरती से वो घर काम कर रही पती उसका बुढ़ा था बिमार था वो सेवा कवई थी नरुतम जोगी ने अलग जगाया कि अलग मिल जाए बिक्षा माई ने का महराज जरा थोबो थोबा थोड़ा ठेरो मैं अभी आई महराज दो पांच मिनट बीती नबीती सोचने लगे कि माई की बच्ची क्या समझती है अभी अभी मुझे गुस्सा हुआ तो चिडिया जलकर खाक हो गई तो यह माई को गुस्से से देखूंगा तो फिर उसका क्या हलोगा उसको पता नहीं चलता नरुतम अपने मन में बिचार कर रहा है माई ने अंदर से आवाज दिया कि माहराज शमा करना मैं वो जंगल की चिडिया नहीं कि तो मारे क्रोध से जलकर खाक हो जाओंगे माहराज धीरज रखना जैराम जी तो बोलना पड़ेगा घर काम करते हुए बच्चों को संजाते सवारते और पत्ती की सेवा करते माई इतनी उंची कोटी की कैसे हो गई नरोत्म को अब तो भीक्षा मांगना रोटी मांगना मात तो नहीं रहा उससे ज्ञान मांगने की इच्चा से बैठ खड़ाई रहा माई अपने पत्ती की चाक्री करके पहुची बोले माँ मेरे मन की बात तुमने अपने घर में घर काम करते करते कैसे जान ली माई करते के मेरे पत्ती की हालत जरा गंभीर है महराज मैं इतना समय नहीं दे सकती आपको अगर आपको ये ज्ञान जानना है तो सदना कसाई के पास जाए सदना कसाई एक बार तो धक्का लगा लेकिन सोचा के ग्यान तो चाहे कहीं भी मिले ले लेना चाहे कहां तो वो नरोतम जोगी और कहां कसाई की दुकान पूछ रहा है शरम से भी पूछना तो पड़ता है पूछते पूछते उसकी दुकान के सामने गया तो सद्ना कसाई बोलता है कि महराज उस माई ने भेजा है ने आपको और धका लगा कि ये दुकान पे बैठा तोल रहा है मीट और माई ने भेजा हद हो गई महराज में अपना ये दुष्ट प्रारब्द का काम पूरा करके ना धोकर तुमारे जैसे पवित्र संत के पास हाजिर होता हूँ नरो तम जोगी बैठे रहे सद्ना ने अपना नित्य जो कुछ था तराजू वराजू साब सफा क्या नाया दोया पहुँच गया बोले भाई तुमको ये ज्ञान खासे महराज मैं बाहर से कसाई दिखता हूँ लेकिन मेरा उस कर्म में रुची नहीं है दुष्ट प्रारब्द पूरा कर रहा हूँ अगर मैं मेरी जगा पर दूसरा होता तो चार बक्रे हलाल करता मैं तो ऐसा ही लाता हूँ थोड़ा सा बेज कर गुजारा कर लेता हूँ मैं खाता नहीं और महराज मुझे मेरे मन को में रोज भोजन कराता हूँ बाद में अपने मुँग को भोजन कराता हूँ मन का भोजन भगवान का ध्यान है और मुँग का भोजन अन जल और महराज संसार की चीज़ें गिराक से मैं ऐसा वैवार करता हूँ कि गिराक को ठगी न हो और मेरी दो रोटी मिल जाए संग्रा करके मर जाना किस काम का बेटों का प्रारब्ध होगा अगर पूत सपूत होगा तो उसको धन अपने आप मिलेगा और कपूत होगा तो मेरा धन दिया वह कब तक रखेगा अगर पूत सपूत है तो फिर काहे धन संचय वो तो कहीं भी कदम रखेगा उसको तो मिलना मिलना है अगर कपूत है तो तुमारा धन कब तक रहेगा इसलिए पुत्रों के लिए कूड कपट करके धगला देकर उनकी बुद्धी बरबाद करना नहीं चाहता उनकी आजिवी का गरस्ती जीवन का दो पेशा कभी काम आये रखता हूं लेकिन महराज वो धन नश्वर है ऐसा गुरू का ज्यान साथ में रखता हूं और मेरा आत्मा परमात्मा शाश्वत है इसकी सुमरती रखता हूं और अपने मन का अनुसंधान करता हूं तो दूसरे के मन की बात पता चल जाता है जैराम जीखिए आप अपने मन का ठीक से नियंधरम कीजिए अनुसंधान कीजिए दूसरे के मन की बाद जानना आपके लिए खेल हो जाएगा नरुतम जोगी सोचता है कि मैंने तपस्या की चिडिया को यूं गुस्ये से जहां का चिडिया जलकर मर गए लेकिन मेरी तपस्या की अपिक्षा इनकी तपस्या सुलभ भी है और उंची भी है ये केवल उस माई की और नरुतम की ही उंचाई नहीं ऐसे तो कई महापुरुश हो गए